Hello friends, welcome back to our channel experimental Hindustani. आज आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, आपको तुलसी जी का पौधे दिख रहे होंगे। तो यही हमारा आज का विषय है। आज हम तुलसी जी के बारे में ही आपको बताएंगे। जैसा कि आप जानते हो, हमारे इंडिया में तुलसी जी की बहुत मान्यता है, लोग पूजते भी हैं तुलसी जी को, और आयुर्वेदा में भी बहुत बड़ा नाम है कि तुलसी जी के पत्ते से इम्यूनिटी बढ़ती है, बुखार नहीं आता अगर डेली 2 पत्ते या कुछ पत्ते खाए जाएं। तो आप देख सकते हैं मेरे घर का आंगन है, मैंने कितनी यहाँ पे तुलसी जी उगा रखी हैं। ऐसे बहुत से मेरे भाई बहन हैं जो अपने घर में तुलसी जी लगाना चाहते हैं पर उनकी लगती नहीं है, और लगती है तो कीड़े लग जाते हैं, पत्ते खराब हो जाते हैं या सूख जाती हैं। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप तुलसी जी कैसे लगा सकते हैं अपने घर में, और कैसे तुलसी जी लगने के बाद कैसे उनकी टेक केयर करें, कैसे ख्याल रखें और कीड़ों से कैसे बचाएं। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी, कितनी घनी तुलसी जी लग रही हैं, घनी तुलसी जी हैं। थोड़ी बहुत सूख भी जाती है कभी कभी। ये देखिए अभी न्यू फूल आ रहे हैं। तो फ्रेंड्स आप देख रहे होंगे मैंने एक कटोरी में हल्दी ली है जो कि घर पे मिल जाती है, और एक कटोरी में ये है कोयले की राख, जो कोयला होता है उसको पीस के उसकी राख बनाई हुई है, या आप राख भी ले सकते हैं जो पूरी जलने के बाद भस्म बनती है, वो राख भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे तुलसी जी घनी है, आप भी लगाना चाहते होंगे अपने घर में, तो तुलसी जी को कैसे बड़ा करें और कैसे ध्यान रखें। तो दोस्तों आपने देखा होगा कि पत्तों पे काले काले कीड़े लग जाते हैं, फिर उसके बाद पत्ते खराब हो जाते हैं और उसके बाद पौधा पूरा सूखने लग जाता है। तो आपको क्या करना है फ्रेंड्स, मैं आपको और इससे क्या होगा, जो मैं आपको एक ट्रिक बताने जा रहा हूँ, एक तो इससे कीड़े भी मर जाएंगे और उसके अलावा हमारी तुलसी जी की ग्रोथ बहुत हो जाएगी, बहुत ज़्यादा बड़ी होगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे कितनी अच्छी ग्रोथ है तुलसी जी की। तो ऐसी ग्रोथ आपको चाहिए तो आपको सबसे पहले हल्दी और कोयला या कोयले की राख आपको लेनी होगी। तो आपको क्या करना है, थोड़ी सी हल्दी लेनी है, उसके बाद ये पत्तों पे डालना है। अगर पत्ते साफ हैं तो, कल बारिश हुई है हमारे यहाँ तो पत्ते बिल्कुल साफ हैं। अगर पत्ते साफ ना हो तो आपको सबसे पहले पानी का छिड़काव करना है। वो छिड़काव आप कर सकते हैं जो स्प्रे आता है उससे, आप उससे छिड़काव करेंगे तो पत्ते बिल्कुल साफ हो जाएंगे, चमकने लगेंगे। उसके बाद आपको हल्दी डालनी है और आपको जड़ में इसके कोयला कोयला डालना है। ये तो बहुत कम है, पर आप ज़्यादा कोयले की राख ले सकते हैं या बिल्कुल भस्म भी ले सकते हैं। आप जितनी ज़्यादा राख डालेंगे, अगर आप ये पूछेंगे कि आपको राख कब कब डालनी है, तो आप 15 से 20 दिन में एक बारी राख डाल सकते हैं, तो आपकी जो तुलसी होगी बहुत जल्दी ग्रो करेंगी। ये एक ऐसी ट्रिक है जो आपको नहीं पता होगी पहले। और ये देखिए मैं ये करता हूँ, कीड़े लगते हैं तो इस पर आप हल्दी डालें और आपकी तुलसी बहुत जल्दी ग्रो करेगी। और इससे रिलेटेड आप और भी कोई क्वेश्चन पूछना चाहें तो पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके, हम कोशिश करेंगे आपको बता पाए। अब देखिए मेरी ये छोटी सी मैंने कैरी बना रखी है, यहाँ पे एक पौधा सूख भी गया है, सूख भी जाते हैं, सर्दियों में सबसे ज़्यादा सूखते हैं, तो सर्दियों में सबसे ज़्यादा आपको ध्यान रखना है तुलसी जी का। और आपको अगर दोबारा से रीग्रो करनी है तो आपको जो ऐसे बीज होते हैं, ये देखिए बीज बिल्कुल सूखे हुए हैं, ये देखिए आप ऐसे बीजों को, इसमें छोटे छोटे काले काले बीज आ गए होंगे, देखिए ये देखिए इसके बीज में छोटे छोटे काले काले आपको बीज दिख रहे होंगे, ये आपको डालने होंगे गमले में। और सबसे ज़्यादा जो तुलसी जी की ग्रोथ होती है वो बरसातों में होती है, और फरवरी मार्च में भी बहुत अच्छी ग्रोथ होती है तुलसी जी की। तो आप इस टाइम में ग्रो करें और ठंड में तुलसी जी को बजाय ढक के रखें, ओस ना पड़े तुलसी जी पे। और इसके अलावा आप बिल्कुल जो ख़राब पत्ते हैं उसको निकालते रहें। बीज बहुत ज़्यादा है तो बीज भी काट दें, बीज भी ज़्यादा ना रखें सूखने के बाद। अभी जैसे फूल आ रहे हैं तुलसी जी में आप देख सकते हैं, तो ये फूल आने दें। जब सूख जाती है बिल्कुल तुलसी जी, मतलब तुलसी जी के बीज, तब आपको काटने होंगे। जैसे इस टाइम ये कुछ बीज मेरे बिल्कुल पक चुके हैं, तो आप संभाल के रखें इसको, बरसातों के टाइम पे डालें या फिर बीजों को, या फिर मार्च के टाइम पे डालें, तो आपकी बहुत जल्दी तुलसी जी ग्रो करेंगे और बहुत हेल्दी होती हैं। तुलसी माता को हम पूजते भी हैं। Thank you so much. अगर वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, जिससे उन लोगों को मदद मिल पाए कुछ हमारी वीडियो देख के। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप हमारे चैनल में जाके और भी वीडियो देख, आप हमारे चैनल में जाके और भी वीडियो देख सकते हैं। तो हमारे चैनल में सिर्फ प्लांट से रिलेटेड ही नहीं, और भी बहुत सारे एक्सपेरिमेंट है, कुछ फनी एक्सपेरिमेंट हैं, कुछ काम के एक्सपेरिमेंट है। तो चैनल आप ज़रूर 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 सब्सक्राइब करें। कभी ना कभी आपकी ज़रूरत होगी उससे रिलेटेड वीडियो आपको दिखती रहेगी और बहुत मज़ा भी आएगा। तो चैनल को फटाफट आप सब्सक्राइब कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ। Thank you so much.